किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल डी फार्मिंग में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे नए lahsun ki Teji Mandi report के बारे में, यानी कि नए lahsun ka bhav आने वाले कुछ दिनों में क्या रहेगा, उसमें तेज़ी आएगी या फिर मंदी आएगी, कितना उतार चढ़ाव होगा और अभी जो भाव चल रहा है उसमें कितनी गिरावट देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो को आप कम्प्लीटली पूरा देख लें अगर आपने लहसुन की बुआई कर रखी है और आप अपने लहसुन को बाहर निकालने वाले हो। इस वीडियो में आपको जो भी जानकारी बताई जाएगी वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। तो इस वीडियो को आप लगातार अंत तक देखते रहिए, अधिक से अधिक किसानों के पास शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो नीचे दिए हुए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर लीजिए, पास में जो घंटी आती है उसे दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की वीडियो हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। किसान भाइयों, कुछ किसानों ने जिन्होंने ऊटी लहसुन की बुआई की थी उनका लहसुन का अभी अंतिम दौर चल रहा है और लगभग 50% किसान ऊटी लहसुन को बाहर निकालने का कार्य कर चुके हैं और उन्हें मंडियों में बेच रहे हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं ऊटी लहसुन के भाव की, तो अभी जो अच्छी क्वालिटी का बढ़िया माल है वो लगभग छः हज़ार से साढ़े छः हज़ार के आसपास अभी जो गीला माल है वो बिक रहा है। इसके अलावा देसी माल भी अभी तीन से चार हज़ार की पोजीशन देखने को मिल रही है। किसान भाइयों, अभी जो भाव चल रहा है वो फसल की गीली होने की अवस्था में बात करें तो ये अच्छा भाव है, क्योंकि जो फसल हम बाहर निकालते हैं वो गीली होती है तो उसका वज़न भी अधिक होता है। तो अभी जो भाव है वो अच्छा हम मान सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं आने वाले कुछ दिनों में, तो जो अभी जनवरी महीना चल रहा है तो जनवरी के जनवरी महीने के अंतिम सप्ताह यानी कि उनतीस से तीस जनवरी के बाद लहसुन के भाव में थोड़ा सुधार हो सकता है। किसान भाइयों, अभी जो लगातार आवकें मंडियों में ज़्यादा हो रही हैं या मंडी सुचारू रूप से नहीं चल रही है, तो अभी जो भाव है उसमें इस महीने की अंतिम दिनों में कुछ सुधार हो सकता है। ये मैं मेरे मन से नहीं कर रहा हूँ, इस वीडियो में मैं आपको मैं कुछ एक आंकड़ा बताने वाला हूँ। किसान भाइयों, अभी जो मंडियों में लहसुन आ रहा है वो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का और वो ऊटी लहसुन आ रहा है। इसके अलावा देसी लहसुन भी मंडियों में आ रहा है, लेकिन वो कम मात्रा में आ रहा है। तो नए lahsun ki Teji की बात करें तो इस महीने के अंतिम सप्ताह से हमें नए लहसुन के भाव में तेज़ी देखने को मिल सकती है। बात करें यह तेज़ी कब तक रहेगी, तो किसान भाइयों यह तेज़ी ज़्यादा दिन तक नहीं रखने वाली, क्योंकि इसके बाद सभी किसान भाइयों की फसल पक जाएगी और सभी किसान भाई अपने लहसुन को बाहर निकालने का कार्य शुरू कर देंगे, जिससे वापस मंडियों में आवकें ज़्यादा हो सकती है। तो इस कारण तेज़ी की बात करें तो वो जनवरी के अंतिम महीने से फरवरी के शुरुआती सप्ताह में ख़त्म हो सकती है। इसके अलावा पीछे भी तेज़ी आएगी, लेकिन उतनी अधिक तेज़ी अगर आवकें ज़्यादा होती हैं तो तेज़ी कम, तेज़ी के कम चांसेस नज़र आते हैं। तो किसान भाइयों, आपकी क्या राय है कमेंट ज़रूर करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। जय किसान।